दोस्तों तो एक भाई का कमेंट आया था, वो बोल रहे थे कि Trustwallet की की उन्होंने सेव कर ली है और अनइंस्टॉल कर दिया है, अब वहाँ पे पैसा भेज सकते हैं वो एंड ये सेफ रहेगा क्या? तो मोटा मोटा हाँ, बट हो सकता है नहीं, क्योंकि अगर जब आपने Trustwallet इंस्टॉल किया तब आपका फ़ोन इन्फेक्टेड था और जब आपने वॉलेट क्रिएट किया उस टाइम पे अगर आपका फ़ोन इन्फेक्टेड था तो आपको यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकता है। तो ऐसे केस में यूजुअली बेस्ट होता है कि आप रैंडम वॉलेट जनरेट करें। ऐसे आपको वेबसाइट्स, ट्रस्टवर्दी वेबसाइट्स मिल जाएंगे जो आपके लिए एक रैंडम वॉलेट जनरेट कर देते हैं। अगर आप सिर्फ की को नोट करके यही करने वाले हैं तो आप वो कर सकते हैं। जब भी आपको बाद में उसको निकालना हो तब उसको Trustwallet में, मेटामास्क में, लेजर में आप इंपोर्ट कर सकेंगे। So that is one way जहाँ पे आप ये चीज़ हटा लेते हैं कि मेरा डिवाइस अगर पहले से इन्फेक्टेड था और मैंने नया वॉलेट क्रिएट करके उसको छुपा लिया है तो भी मैं स्कैम से या हैक से बच सकता हूँ।